नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RKTRADING। तारीख है 16 जुलाई 2020 और दोस्तों यहां पे 17 जुलाई 2020 के लिए निफ्टी के आईटी और फार्मा स्टॉक्स के एनालिसिस करेंगे। देखेंगे कौन सा आईटी स्टॉक किस लेवल पे खड़ा है, कहाँ सपोर्ट ले रहा है, कहाँ रेजिस्टेंस ले रहा है और आगे हमारा क्या लेवल बन सकता है। वीडियो एनालिसिस पसंद आए तो जरूर लाइक कीजिएगा। शुरुआत करता हूँ आईसीएल टेक के साथ। तो आईसीएल टेक के पास एक सपोर्ट है 600 का, जिसकी बात हम लोग कल कर रहे थे। 600 के जब तक ऊपर रहेगा पॉजिटिव रहेगा, 600 के नीचे अगर आ जाता है तो सेल करेंगे 580 के टारगेट के लिए। आज इसने जो हाई लगाया वो 650 का हाई लगाया, सारे टारगेट डन। हेक्सावेयर, देखिए हेक्सावेयर बिल्कुल अब हायर हाई बनाते हुए चला जा रहा है, लेकिन कल ही मैंने बता दिया था पोजीशन 350 के ऊपर बनाना था 380 के टारगेट के लिए, लेकिन 370 380 के टारगेट के लिए, तो 370 के ऊपर तो वो गया है, लेकिन उसके ऊपर अब क्लोज नहीं कर रहा है, 380 का टारगेट तब तक आएगा नहीं। तो हम नया पोजीशन अब बनाएंगे 375 के ऊपर बाय साइड के लिए, सेल करेंगे। अगर ये नीचे की साइड में ब्रेक करता है 360 को तो सेल कर देंगे 350 के टारगेट के लिए। इन्फोसिस क्या भागा है आज इन्फोसिस, लेकिन सारे जो गैप अप ओपन हुआ ऊपर ही ऊपर रहा, फिर ऊपर से नीचे चला आया, मतलब जबरदस्त मूवमेंट किया आज इन्फोसिस ने। कल याद रखिए इन्फोसिस में अगर प्रॉफिट बुकिंग आता है दोस्तों किसी भी कारणवश 910 के नीचे, सॉरी ये नीचे की साइड में 890 को अगर ये ब्रेक कर दे तो हम लोग सेल बनाएंगे, इस गैप को फिल करने की कोशिश कर सकता है इन्फोसिस। तो कल एक प्रॉफिट बुकिंग आपको मिल सकता है नीचे की साइड में, अगर ये 890 को ब्रेक करता है तो सेल के पोजिशन बनेंगे। जस्ट डायल, अब जस्ट डायल में धीरे धीरे मूवमेंट स्टार्ट हो रहा है तो नजर रखिए जस्ट डायल 380 को ब्रेक करेगा। उम्मीद करता हूँ जिस दिन भी ये 380 ब्रेक करेगा ना, बहुत तेज टारगेट देगा, 400, 390, 400 तुरंत से आपको अचीव करके दे सकता है। माइंडट्री, माइंडट्री का नया पोजीशन 1020 के ऊपर बनेगा 1060 के टारगेट के लिए। उसके पहले हम लोग हाथ भी नहीं लगाएंगे। क्लोजिंग बेसिस पे 1020, टारगेट 1060 और 1080 का। एनआईटी टेक, इसने भी मूवमेंट कल बहुत जबरदस्त दिखाया, आज प्रॉफिट बुकिंग आ गई और अच्छा खासा बुकिंग आया इसमें। कल भी अगर ये 1620 को ब्रेक कर देता है नीचे की साइड में तो 1600 के टारगेट के लिए सेल का पोजीशन बन जाएगा और 1550 के लिए। टीसीएस की बात करते हैं। टीसीएस अभी देखिए आज का हाई लगा दिया है 2330 का, लेकिन जो मैंने कहा कि प्रीवियस दो सालों का इसका जो रेजिस्टेंस है 2300 का, उसको वो ब्रेक नहीं कर पा रहा है दोस्तों। माने ब्रेक तो कर रहा है, ब्रेक करके क्लोज नहीं कर पा रहा। आप देख रहे हैं ना, ये 2300 का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, इसके ऊपर ब्रेक करता है, सस्टेन कर नहीं कर पाता है, क्लोज नहीं कर पाता, ये टेंशन है इसको। लेकिन जिस दिन भी इसके ऊपर क्लोज कर जाएगा ये एकदम 2500 के टारगेट के लिए रेडी हो जाएगा टीसीएस। टाटा इलेक्सी नजर रखिए 940 के ऊपर भागेगा, 975 तक के टारगेट आपको टाटा इलेक्सी में तुरंत मिल जाएंगे। नीचे की साइड में 900 को ब्रेक करेगा, 880 का टारगेट मिलेगा। टेक महिंद्रा 600 के ऊपर क्लोजिंग बेसिस पे लिया था, 630 का टारगेट हो गया, लेकिन नया पोजीशन 650 के ऊपर बनाएंगे। स्टॉप लॉस मेंटेन करना है तो 588 80 का मेंटेन करके चलिए, 580 का, लेकिन नया पोजीशन 650 के ऊपर बनाएंगे, उसके पहले नहीं। विप्रो कल बहुत जबरदस्त किया, आज भी सस्टेन किया, अच्छी बात है। तो विप्रो पे नजर रखिए, अगर ये भागता है 270 के ऊपर तो 280 के टारगेट डन हो जाएंगे। मैंने आपको 230 के ऊपर बार बार बोला विप्रो में पोजीशन बनाइए 40 और 50 के टारगेट के लिए, इसने 70 के टारगेट डायरेक्ट दे दिया आपको।
एक और स्टॉक है बिरला सॉफ्ट, ये कब मैंने 70 से 100 करवाया, धीरे धीरे बोल बोल के तो पता ही नहीं चला, आप लोगों ने भी इंजॉय किया होगा। 70 से कब 100 हो गया पता नहीं, देखिए 110 हो गया। कल बोला था ना 106 के ऊपर अगर निकलता है तो आप पोजीशन बनाइए 110 के टारगेट के लिए, देखिए टारगेट डन। तो इस तरह से चीज़ों को करना पड़ता है। उम्मीद करता हूँ आपने प्रॉफिट बनाया होगा। कमेंट में इंपॉर्टेंट फीडबैक देना बिल्कुल भी ना भूलें। प्रॉफिट बनाते हैं तो कमेंट फीडबैक भी दिया करिए, है ना। आप लोगों के लिए डेली बेसिस पर लेकर आता हूँ ये एनालिसिस। तो इसका टारगेट हो गया डन। अब नया पोजीशन हम लोग अभी नहीं बनाएंगे, हाँ स्टॉप लॉस मेंटेन कर लिए 108 का। नया पोजीशन जब बनेगा, बनाने का बात आएगा तो मैं आपको फिर अपडेट करूंगा। ये था IT stock दोस्तों। अब बात करता हूँ फार्मा स्टॉक्स का। देखिए फार्मा स्टॉक्स में औरबिंदो फार्मा नजर रखिए, कल औरबिंदो फार्मा में मूवमेंट एक मिलेगा बहुत तगड़ा। अगर ऊपर की साइड में 845, 850, 845 को अगर ब्रेक करे तो बाय करेंगे, टारगेट 875 तक का मिल सकता है। बायोकॉन की बात करते हैं, बायोकॉन भी सस्टेन कर रहा है, लेकिन मैंने पहले ही कहा कि बड़ी कैंडल का जो शेडो है ना, इसी शेडो में ये ट्रेड करता रहेगा। तो जब तक इस शेडो के अंदर है हम लोग कोई पोजीशन नहीं बनाएंगे, इस शेडो से बाहर निकलेगा तभी पोजीशन बनेगा नया। कैडिला हेल्थ केयर, चलिए कैडिला हेल्थ केयर को चेक करते हैं। पहली कैंडल बनी है जो पॉजिटिव है, इसका मतलब है कल अगर ये 363 को ब्रेक करे तो फिर बाय के पोजीशन बनाएंगे 370 के टारगेट के लिए। सिप्ला, सिप्ला में तो बोल बोल के मैं थक गया कि अगर सिक्स सिक्स सिक्सटी के ऊपर निकलेगा 680 का टारगेट देगा, देखिए दे दिया है ना, तुरंत से निकला तुरंत दे दिया, बात खत्म हो गया। अब नया पोजीशन कल 680 के ऊपर बनाएंगे 700 के टारगेट के लिए, वेट करेंगे हम लोग। डिवीज लैब कब 2250, 2250 के ऊपर, उससे भी ज़्यादा बेहतर होगा कि 2300 के ऊपर अगर ये क्लोज करता है तभी पोजीशन बनाइए, उसके पहले पोजीशन मत बनाइए। एक रेजिस्टेंस है 2300 का, 2280 और 2300 का, उसके ऊपर निकलेगा तो 2400 के टारगेट डिवीज लैब दिखा सकता है। डॉक्टर रेड्डी जबरदस्त, बताइएगा, मैंने कल भी बताया था कि 4000 के ऊपर जाएगा 4100 के टारगेट, 4100 के ऊपर जाएगा 4150 का टारगेट। लीजिए दोनों टारगेट डन हो गए, हो गए ना। अब हम नया पोजीशन बनाएंगे 4200 के ऊपर 4300 के टारगेट के लिए। Glenmark pharma positive mood start कर रहा है, लेकिन याद रखिए जब तक ये 440 ब्रेक नहीं करे हम लोग कोई भी पॉजिटिव मूवमेंट इसको नहीं समझेंगे। लुपिन की बात करता हूँ, लुपिन नजर रखिए 880, 880, 880, 880 के ऊपर जैसे निकले फोड़ के पैसा देगा, 880 के ऊपर निकलेगा 890 और 900 का टारगेट के लिए डन हो जाएगा लुपिन। पीएल कोई नया पोजीशन अभी पीएल में सोचना भी नहीं है। नीचे की साइड में अगर ये 1350 ब्रेक करता है सेल मारिए, सीधा सीधी 1280 के टारगेट मिलेंगे। ऊपर 1400 को ब्रेक करेगा 1450 का टारगेट पीईएल में मिलेगा। सन फार्मा 500 के ऊपर क्लोजिंग बेसिस पे, उसके पहले बिल्कुल भी नहीं, हाथ भी नहीं लगाएंगे। अगला स्टॉक है टोरेंट फार्मा का स्टॉक दोस्तों। चलिए टोरेंट फार्मा 2300 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट था, 2400 तक का टारगेट हो गया था, हो गया। अब नया पोजीशन 2450 के ऊपर बनाएंगे 2500 और 2550 के लिए, उसके पहले बिल्कुल भी नहीं। स्ट्राइड्स फार्मा को देखूं 400 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट है स्ट्राइड्स फार्मा में, क्या वो आया या नहीं आया? स्ट्राइड्स फार्मा 400 का नीचे सपोर्ट है, उसको ब्रेक किया या नहीं किया? चलिए नहीं किया लग रहा है, नहीं कर 400 को ब्रेक करेगा नीचे फोर थ्री एट्टी, थ्री नाइन्टी, थ्री एट्टी का टारगेट, ऊपर 430 को ब्रेक करेगा 440 का टारगेट। वोकड फार्मा, चलिए वोकड फार्मा बाउंस किया या नहीं किया? बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट के पास खड़ा था वोकड फार्मा। आजा भाई, वोकड आ गया। चलिए वोकड फार्मा के स्टॉक्स आ गए, बाउंस तो किया है, होल्ड भी किया है, लेकिन मूवमेंट करेगा कब? अगर ये अपने हायर हाई 246 को ब्रेक करे तो 250 के टारगेट के लिए इंट्राडे में पोजीशन बनाया जा सकता है। तो दोस्तों ये था निफ्टी के आईटी और फार्मा स्टॉक्स पे मेरा अपना व्यू। अगर वीडियो और एनालिसिस पसंद आए और अगर मेरे रिकमेंडेशन से प्रॉफिट कमाते हैं तो कमेंट करिए, फीडबैक दीजिए, अपना लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।